हेलो दोस्तों, वेलकम तो माई चानल जैस सदफ और मैं हूँ सदफ, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, स्किन केर रेंज में, जो हमारा होम फेशल प्रड़क्ट होता है, गुडवाइब्स का होम फेशल किट, जी हाँ, होम फेशल किट, गुडवाइब्स का जो की है, और रोज हिप रेंज में बहुत सारी चीज़े हैं, बट आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी, फेस क्रब, फेस जेल, फेस मास्क और फेस क्रीम, तो चलिए पहले देखते हैं, यह है रोज हिप स्किन गलो फेस क्रब, इस क्रब का काम बहुत ही अच्छा से करता है, इसको यूज करने का सबसे अच्छा और बहतरीन तरीका अगर मैं आपको भूलू, तो आप सबसे पहले अपना मू दो लें, फेस वाश जो की रोज हिप का भी अवेलेबल है, या फिर जो भी आप यूज करना चाहें, इससे आप पहले फेस वाश कर लें, इसको अपनी फेस को प अपनी इरिया, लप्स, चिन, यॉर नेक एरिया इन सब पर आप अच्छे से स्क्रब करें, इससे होता यह है कि आपकी स्किन जो है वो क्लीन हो जाती है, कमपलेक्शन में थोड़ा बहुत चेंज मिल जाता है, रेगिलर यूस से अच्छे से मिल जाता है, और यह जो है सकीन स्किन को क्लियर रखता है और जो एक्ने मार्क्स वगेरा होते हैं इसको भी हटा देता है यह गुड़ वाइप्स का है पैरबिन फ्री सुल्फिट फ्री और क्रॉयलिटी फ्री जो कि मुझे 50 ग्राम में डिसीव हुआ है जी हां दोस्तों यह रहीष की पाकेजिंग काफी सुन्दर है और यह जैसे के पता है 50 ग्राम कंटेंट है इसका जी हां दोस्तों तो आप देखते हैं नेक्स्ट जो है मेरे पास वह है गुड़ वाइप्स का रोज हिप मैक्सिमम हाइटरेशन फेस जेल जी हां दोस्तों जैस फुल चेहरे पर नेक पर आपको सर्कुलर मोशन में स्प्रिड करना है और यह तब तक आपको इसको हलके हातों से इसको आपको मालिश करनी है फेस को मसाज करना है जब तक यह पूरी तरह से एबसॉप नहीं हो जाता इसको आप सुबाश शाम जब आप मन जाहे तब आप यूज कर सकते हैं बट मोस्ट इंपोर्टेंट है कि आपको पहले फेस वश करना रहता है दोस्तों इसमें बहुत ही अच्छे और इंग्रीडियन्स अगर मैं कहूं तो इसका मेन और इंपोर्टेंट इंग्रीडियन्ट रोज हिप ऑईल है उसके साथ साथ कॉफी एक्स्ट अब तक जो भी आपने कंटेंट लिया है वो आपके स्किन में एब्सॉब नहीं हो जाता है जी हां दोस्तों ये भी पैरबिन फ्री नो सल्फेट कॉवालिटी फ्री प्रड़क्ट है ये भी मुझे 50 क्राम कंटेंट में रिसीव हुआ है और इसकी पाकेजिंग भी काफी अ जी हां दोस्तों जैसे कि हम नॉर्मल फेस मास्क लगाते हैं इसको हम वैसे ही अपलाई करेंगे पहले हम अपना फेस अच्छे से धोलेंगे नॉर्मल वाटर से फेस वाश के साथ और उसके बाद में हम एक पतली सी लियर इसकी हम हमारे स्किन पर लगा लेंगे पूरा फेस आखों को प्लीज अवाइड करें आखों को कभी भी ये कोई भी चीज ना लगाएं और इसको 10 से 15 मिनट आप छोड़ते सूखने के लिए जब ये सूख जाएं तो आप इसको नॉर्मल पानी से दो सकते हैं और पैड ड्राइग कर सकते हैं जी हां दोस्तों ये नॉर्मल हमार ये फेस मास की तरह ही काम करता है और इसका एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगे ये हमारी अनीवन स्किन को इवन करता है जी हां दोस्तों और जो एकनिस कार्स वगेरा होते हैं ये हटा देता है और ये रिंकल्स भी आने से बचाता है ये नो पैरबेन, नो सलफेट, कु अगें मैं आपको जो लास्ट प्रोड़क्ट है मेरे पास वो मैं आपको बताती हूं जो की है रोजिट मॉश्चराइज रिच फेस क्रीम ये भी पैरबेन फ्री, सल्फेट फ्री, क्रॉयलिटी फ्री प्रोड़क्ट है और इसको भी हमको हम दिन में दूबार लगा सकते है और इसे ही होता है की हमारी ड्राइ सक टेट सिमिट जो हती है ये मॉश्चराइज होकर हमको क्या कहते हैं इसको हैट्रेट करती है, और जो डाग स्पोट हैएं इसको भी हटाता है हमारी स्किन को प्रोटेक्शन देता है नरिश्मेंट देता है और यह इसका मोस्ट इंपोर्टन्ट इंग्रीडियंट अगें रोज हिप ऑईल है इसको हमको फेस पर निक पर अपवर्ट डिरेक्शन में लगाना है और हाँ दोस्तों सबसे इंपोर्टन चीज जो भी आप प् क्योंकि हर किसी के स्किन को हर कोई प्रोटक्ट फाइदा नहीं करता है तो दोस्तों कैसा लगा यह आपको आज का वीडियो मुझे कमेंट में जरूर बताएं जी हां दोस्तों अगर ऐसी आपको वीडियो अच्छी लगती हैं तो प्लीज आप मुझे बताएं ताकि मैं और भी ऐसी वीडियो आपके लिए लेकर आ सकूँ इसमें दोस्तों और भी और सारे प्रोटक्स होते हैं जैसे की फेस वाश और फेस सिरम मेरे चैनल को लाइक शेर सस्क्राइब ज़रूर करें आपका एक लाइक से मुझे मोटिवेशन और शेर करने से और भी लोगों को इंफ इतले मिलेगी और हाँ दोस्तों मैंने एक और वीडियो शैर की है हाँ दोस्तों मैंने एक और वीडियो शैर की है लोटस एंड offers face mask के उपर उसको चेक करना ना भूलें लिंक अनद सास्टोर मैज़सी दूस्तों इसीट मारुलें video को पूरा दे काूंछ